तो सेहत के लिए काफी लावदायक जो चीज हैं आपको आज अमारे भाईश शेपी टाक जी बताएंगे किया उनके डाइट रहती है ये जिम भी जाते हैं और ये क्या डाइट लेते हैं अपनी शरीर के लिए आपको बताएंगे को culture जान्तें से कि यह क्या diet plan लेते हैं कब क्या इनका खाने पीड़ीनु का क्या टाइमिंग रहता है क्या यह लेते हैं डाइट में सब आपको बताएंगे डीटेल से मन्या किसी डीटेल को बेरे हैं तो भाई सब आप ये क्या सेवन कर रहे हो फिलाल ये तो जो अपने कले चने अते ना अच्छा जो भीगोकर अच्छा जी और एक रात कल शाम को पर्षो शाम को भीगोई तो इनको अच्छा जी और कल इनका पाने निकाल दिया और ऐसे शूपने के लिए छोड़ दिया अच्छा सरी अंकूरित हो गए है इनको खाएंगे तो इनमें अच्छा पीए मट्टी का मेरे क्याल से ये खुलिया है इसके इंदर आप बिगा के रखना पड़ता है इसको मैं रात को भीगो देता चाल कंते हैं तो सर अंकूरित कितने हो जाते है यह क्या फायदा मिलता इसको आने से अपने सांस टीकर परना फांस हीरा फाइदा हुद रोन तो यह निए प्रोटन होता है तो आप दिरूरी सकता करी मातरा होती है तो अब रूर्ण और निशेवन कहरे है अगर आप प्रैक्टिस वगरा करते हैं यह वैसे भी अगर आप इसको खालो तो कोई नुक्सान तो करता नहीं है यह फाइदा है कर देगा दोस्तों तो जुरूर इसका सेवन करें और जिस हिसाब से इसका सेवन करते हैं राम राम से चबा चबा की खाना चीए ज़ादा जल्दबाजी में नहीं खाना चीए बिल्कुल इसको इंजोय करके खाना चीए तो दोस्तों यह जानकारी थी आपको डाइट प्लान अमारे सीपी टाक की तरफ से और आप इसी तरह की मैध पूर्ण तो तो जिम में पहले जाते थे अब यह नहीं जा रहे हैं लेकिन फिल आर यह डाइट आपको बता रहे हैं जो भी काफी आपके शहत के लिए बहुत बढ़ी है दोस्तों तो इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना तो इनके चैनल को सब्सक्राइब करें और आप हमारा चैनल तो जानते हो जैस्ट सॉलूशन के नाम से उसको आप सब्सक्राइब करें वीडियो लाइक पसंद आए तो लाइक करें दोस्तों कुछा शेयर करें लव यू अल